राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज की वीडियो में हम वैशाख माह के महात्म्य के 21वें दिन की कथा के महात्म्य को श्रवण करेंगे। इससे पहले मैंने 20 दिन की कथा के महात्म्य के वीडियो अपने चैनल पर डाल रखे हैं। यदि किसी कारण मेरे किसी श्रोता बंधु ने इनका श्रवण नहीं कर पाया हो तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर संपूर्ण महात्म्यों को श्रवण कर वैशाख माह के पुण्य फल के भागीदार बन सकते हो। कथा का शुभारंभ करने से पूर्व हम आपको भोजन से पूर्व बोले जाने वाले कुछ मंत्रों को बताना चाहूंगी, ताकि हमें अन्नपूर्णा देवी की कृपा से जो भोजन हम ग्रहण करते हैं वह हमारे शरीर को पुष्टि प्रदान कर निरोगी काया प्रदान करे। सर्वप्रथम भोजन ग्रहण करने से पूर्व स्वच्छ पानी से हाथ मुंह धोकर कुल्ला करें। फिर ओम भूर्भुवस्सुः मंत्र से आचमन करें। इसके बाद जमीन पर आसन डालकर भोजन की थाली के चारों ओर थोड़ा सा जल लेकर चढ़ाना चाहिए। इसके बाद अन्नपूर्णा देवी भगवान विष्णु तथा अपने इष्ट देव का स्मरण करते हुए भगवान का स्मरण करते हुए तीन ग्रास भोजन निकालकर थाली में रख दें और इस मंत्र का जाप करें। ओम भूपतये स्वाहा, ओम भूतानाम पतये स्वाहा, ओम भुवन पतये स्वाहा। इन्हीं तीन मंत्रों द्वारा सभी इष्ट देवों को याद किया जाता है और भोग लगाया जाता है। इन मंत्रों का जाप करने से पृथ्वी सहित चौदह भुवनों के सभी जीवों के स्वामी परमपिता परमात्मा तृप्त होते हैं। भोजन से पूर्व इन मंत्रों का जाप करने से भगवान अति प्रसन्न होते हैं और हमें भगवान की कृपा से भोजन से तृप्ति प्राप्त हो उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। सबसे पहले उन तीनों ग्रासों को जो आपने भगवान के निमित्त प्रसाद के रूप में तीनों देवों के लिए निकाल कर थाली में रखे थे, उन्हें भगवान का स्मरण करते हुए ग्रहण करें और इसके बाद भोजन खाएं। भोजन करते समय कभी भी भोजन की निंदा नहीं करनी चाहिए। भोजन को करते समय भोजन को प्रसन्नता पूर्वक थाली में जो भी भोजन परोसा गया है उस समस्त भोजन को ग्रहण करना चाहिए, अर्थात थाली में जूठन न छोड़ें। आइए वैशाख महात्म्य का इक्कीसवां अध्याय श्रवण करें। इससे पहले बीसवें अध्याय में आपने देखा व्याघ्र शंख मुनि से बोला, परमपिता परमात्मा ने करोड़ों जीवों की रचना की है और उनके भिन्न भिन्न सनातन मार्ग हैं। फिर भी एक पिता की संतानें होने पर भी जीवों का स्वभाव एक सा नहीं है। तब शंख मुनि बहेलिया को तीन गुणों वाले जीवों की व्याख्या कराते हैं, रजोगुणी, सतोगुणी और तमोगुणी। इन्हीं गुणों के आधार पर व्यक्ति के स्वभाव और कर्म होते हैं। इसके साथ ही भगवान द्वारा सृष्टि की रचना तथा भिन्न धर्मों के साथ वैशाख धर्म को विस्तार से बताते हैं। सभी वैशाख धर्म सुनाने के बाद अचानक पास में खड़ा एक पंच शाखाओं वाला वृक्ष गिर जाता है। उसकी खुकाल से एक भयंकर सर्प वैशाख महात्म्य को सुन उसके सभी पाप नष्ट हो वह सर्व शरीर को त्याग कर हाथ जोड़कर मुनि को प्रणाम करता है। इससे आगे की कथा में सर्प की ऐसी मुक्ति देख बहेलिया और मुनि एक दूसरे को देखते हैं। तब शंख मुनि बोले, आप कौन हैं और तुम्हें सर्प योनि क्यों प्राप्त हुई? हे सौम्य, किस पुण्य कर्म करने से तेरी सद्बुद्धि हो गई और अकस्मात तुझे मुक्ति कैसे प्राप्त हो गई, यह हमें सब बता। शंख मुनि के इस प्रकार पूछने पर वह दंडवत प्रणाम कर बोला, हे मुनिवर, मैं प्रयागराज का निवासी कुसीद मुनि का पुत्र ब्राह्मण रूप यौवन विद्या में बड़ा चढ़ा बहुत बोलने वाला धनवान तथा सदा मद में चूर रहता था। मेरा नाम रोचन था। आसन शयन निद्रा लोकाचार ब्याज का काम करना यही मेरा ब्राह्मण जैसे कुल में उत्पन्न होते हुए मेरा व्यापार था। मेरी किसी भी धर्म में कोई श्रद्धा नहीं थी। इसी प्रकार मैंने अपने जीवन का बहुत सा कीमती समय नष्ट कर दिया। वैशाख माह में जयंत नाम के एक ब्राह्मण भगवान हमारे प्यारे वैशाख धर्म की कथा नित्य कहा करते थे, जहाँ पर चारों वर्णों के हजारों स्त्री पुरुष प्रातः स्नान कर भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन कर कथा का श्रवण करते थे। मैं उस हर कथा में पगड़ी धारण कर पान चबाता हुआ वहाँ के दृश्य देखने जाता। वहाँ जाकर कभी मैं हंसता तो कभी निंदा करता। ऐसी मेरी बातों से सभी भगवत कथा सुनने वालों का मन चंचल हो जाता। उसी पाप के कारण मेरी बुद्धि नष्ट हो गई, आयु क्षीण हो गई। मृत्यु के बाद चौदह मनवंतर तक घोर नरक में रहा। इस प्रकार चौरासी लाख योनि भोग कर अंत में इस वृक्ष की खोखाल में सर्प बनकर निवास कर रहा हूँ। हे विप्र, अपने पूर्व जन्म के कर्मों के फल से सहस्र वर्ष से निराहार निवास कर रहा हूँ। देव योग से आपके कमल मुख से निकली कथा को चक्षु गोलक द्वारा सुनने से मेरे सभी पाप नष्ट हो गए और दिव्य शरीर को प्राप्त कर आपकी शरण में आया हूँ। मैंने तो कभी कोई उपकार का कार्य नहीं किया, फिर सज्जनों का साथ कैसे मिला? अतः आप मेरे पर अनुग्रह करके मेरा कल्याण करें, जिससे मेरी बुद्धि सदा धर्म में लगी रहे और मुझे श्रेष्ठ गति प्राप्त हो। आपके अनुग्रह से मुझे साधु महात्माओं की संगति मिले, भगवान विष्णु में मेरी प्रीति सदा बनी रहे। इस प्रकार हाथ जोड़कर स्तुति कर सिर झुकाकर शंख मुनि के समक्ष खड़ा रहा। शंख मुनि ने प्रेम से उसको दोनों हाथों से उठाया और उस पर अनुग्रह करके भावी वृतांत कहने लगे, हे द्विज, वैशाख मास और श्री हरि भगवान विष्णु का महात्म्य श्रवण करने से तेरे समस्त पाप नष्ट हो गए हैं। तू कर्म से अतिवाहक लोकों में जाकर फिर दशार्ण देश में ब्राह्मण के घर जन्म लेगा और वेद शर्मा नाम से विख्यात होकर सब विद्याओं में विशारद हासिल करेगा। प्रत्येक जन्म में तेरी अत्यंत जात स्मृति होगी। निर्बंधन, निह स्पृह, गुरु भक्त और जितेंद्रिय होकर तू उस जन्म में सदा ही भगवान विष्णु की कथा में तत्पर रहेगा और सभी वैशाख धर्मों का पालन करेगा। तब तू सिद्धि को प्राप्त कर संपूर्ण बंधनों से मुक्त हो परम धाम को जाएगा। ऐसा कहकर मुनीश्वर चुप हो गए। तब बहेलिया को देख वह पुरुष मुनीश्वर से बोला, आपने मेरे ऊपर बड़ा ही अनुग्रह किया है, जिससे मेरी दुष्ट योनि जाती रही और मुझे उत्तम गति मिली। ऐसा कहकर वह दोनों हाथ जोड़कर गुरु की परिक्रमा कर आज्ञा ले स्वर्ग को चला गया। हे राजन, तब संध्या हो जाने पर शंख मुनि ने बहेलियों को संतुष्ट कर सायंकाल की संध्या कर विष्णु भगवान के अनेकों जन्मों की कथा सुना रात्रि के शेष भाग को व्यतीत किया। ब्रह्म मुहूर्त में नित्य कार्यों से निवृत्त हो प्रसन्न मन से बहेलियों को बुलाकर उसके सिर पर हाथ फेर कर राम यह दो अक्षर का सरल मंत्र जाप करने और मरणों पर्यंत इन्हीं धर्मों को करने का उपदेश दिया और कहा, इन धर्मों को करने से तेरा जन्म वाल्मीकि ऋषि के कुल में होगा और तू इस संसार में वाल्मीकि नाम से प्रसिद्धि को प्राप्त करेगा। व्याघ्र को इस प्रकार समझा बुझाकर शंख मुनि दक्षिण दिशा की ओर चले गए। व्याघ्र भी थोड़ी दूरी तक ऋषि के साथ गया। जब तक ऋषि आंखों से ओझल नहीं हुए, वह खड़ा अपलप नेत्रों से मुनि को देखता रहा। फिर हृदय में उन्हीं का ध्यान करता हुआ वैशाख माह के धर्मों को करता हुआ व्याघ्र योनि को पूर्ण कर वाल्मीकि ऋषि के घर में जन्म लेता है। एक सरोवर के किनारे कृष्ण नाम के मुनि दुस्तर बहुत काल तक जप करने के कारण सर्पों की बामी बन गई। इसी से उन्हें वाल्मीकि कहने लगे। फिर तप के अंत में कर्ण ऋषि के कानों में स्त्रियों के प्रिय शब्द सुनाई दिए तो उनका चित्त चलायमान हो गया और भील जात की कन्या से विवाह कर वाल्मीकि नाम का पुत्र उत्पन्न किया। हे राजन, वही वाल्मीकि संसार में बड़े यशस्वी और विख्यात हुए। उन्होंने सर्व कर्म बंधनों को काटने वाली मनोहर छंद में राम कथा रचकर संसार में प्रसिद्धि प्राप्त की। श्रुत देव जी बोले, हे राजन, इस प्रकार वैशाख माह में व्याघ्र के सिर्फ जूता दान करने से दुर्लभ ऋषि तत्व को वह प्राप्त होता है। जो कोई इस आख्यान को सुनेगा तथा दूसरों को सुनाएगा, वह सभी पापों से मुक्त हो श्री हरि के परम धाम में वास करेगा। तो भक्तों, ये थी हमारी आज की प्रस्तुति। इससे आगे की कथा वैशाख महात्म्य के बाईसवें अध्याय में श्रवण करेंगे। आप व आपके परिवार पर सदा श्री हर सहित भगवती लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।